प्रेंड्स ये सबसे पहले मेरा ये चैनल है इसके सब्सक्राइब बटन पर आप लिए करते हैं और सब्सक्राइब करने इस चैनल को बिस्मिल्ला रह्मान रहीम असलाम अलेकुम फ्रेंड्स वेल्कम टू विट्स पॉर आल आज हमारा जो टुटोरियल है वो जो नेट फ्रेंबर का लेटेस्ट वर्जन विंडोस 7 पे इंस्टाल करना है तो आप यहां पे एक्स्टा टोरेंट की अपन कर लें और इसमें आपन सर्च में लिखना है विंडोस 7 अक्टूबर इंस्टाल करते हैं अपनी विंडोस 7 पे तो वो हमें यह नहीं होता वो इंस्टाल यानिके तो उसकी जो बज़ा है वो हमारे पास किये है कि हमारी विंडोस जो है वो अपडेटिट नहीं होती है और अगर हम अपडेट कर लें विंडोस की अपडेशन जो है वो उन करके तो वो बहुत लोड़ दावती है तो क्यों न हम अपडेटिट विंडोस ही इंस्टाल कर लें तो ये टूबर की विंडोस है, OS Forward, और टोरेंट है, ये आपने उपन करना है, और इसे डाउनलोड करना है, विंडोस को डाउनलोड पर लगा देना है, ये समें ये देखने, ये सारी अपडेट्स इंस्टाल्ड हैं पहले से लिए, इसमें तीन विंडोस हैं, 7, 8.1 और 10, तो 7 आप इसमें से इंस्टाल कर लें, और अब गूगल पर जाना है, आपने यहां पर लिखना है, डाउनलोड, ओफलाइन करना है आपने डाउनलोड इसका साइट पर, यहां से यहां से यह माइक्रोसोफ की रच साइट फुल जाएगी, यह आपने अपने डाउनले, यह ओपन होरे ही है, यहां से यह डाउनलोड इसका साइट अप कर लेना है, तो आप इसे इंस्टाल करेंगे साइट अप को तो यह साइट अप इंस्टाल हो जाएगा, .NET Framework 4.6.2 इसलिए हम इंस्टाल करते हैं, यह और लेटेस परेजिन जो है, वो मांगता है .NET Framework और बहुत सी डिफरेंट गेम्स हैं, हमारे पास वो .NET Framework का लेटेस परेजिन रिवाइड करती है, तो जो आज की टिटोरियल में हमने देखा है, .NET Framework का लेटेस परेजिन 4.6.2 इसलिए इसलिए जाएगा, तो यह टिटोरियल खतम होता है, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें, अलाहाफीज.